Welcome to my channel Secret Home Remedies by Beauty Secrets. Weight loss with hot water. Friends, आज हम बात करेंगे कि गर्म पानी के इस्तेमाल से आप किस तरह से अपना वज़न कम कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा बिज़ी है, आपके पास इतना वक्त नहीं कि आप किसी टफ रूटीन या डाइट प्लान को फॉलो कर सके, तो आज की वीडियो आपके लिए है। आज हम बताएंगे आपको ऐसे tips & ट्रिक्स जिसको फॉलो करते हुए आप अपने वज़न को बासानी कम कर सकते हैं, सिर्फ एक चीज़ के इस्तेमाल से, और वो है पानी। जी हाँ, सिर्फ गर्म पानी के इस्तेमाल से आप अपने वज़न को बासानी कम कर सकते हैं। बहुत ही आसान सी टिप है, फॉलो करना बेहद आसान है। करना क्या है, सुबह उठकर आपको सुबह लेना है एक ग्लास नीम गर्म पानी। कुछ लोग पानी का इस्तेमाल बहुत कम करते हैं, ख़ास तौर पर सर्दियों के मौसम में। जैसे ही विंटर स्टार्ट होता है हम लोग पानी का इस्तेमाल बहुत कम कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारी बॉडी डिहाइड्रेशन का शिकार हो जाती है और डिहाइड्रेशन की वजह से हमारा जिस्म मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों का शिकार हो जाता है। इसलिए हमेशा ये कोशिश करें कि पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। कम से कम दिन में आठ से दस गिलास पानी के रोज़ाना इस्तेमाल करें, चाहे सर्दियाँ हों या गर्मियाँ। आठ से दस गिलास पानी के आपको रोज़ाना लाजमी इस्तेमाल करने हैं। पानी किस तरह का इस्तेमाल करना चाहिए, यानी ठंडा पीना चाहिए, गर्म पीना चाहिए, अब हम इस पर बात करेंगे। अगर गर्मियों का मौसम है तो आप डेफिनेटली ठंडा पानी ही इस्तेमाल करेंगे। कुछ लोगों को आदत होती है कि बहुत ही ज़्यादा ठंडा यख पानी पीते हैं, बहुत ज़्यादा उसमें आइस डालते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा आपकी बॉडी को नुकसान देता है। जितनी भी ज़्यादा गर्मी हो, कोशिश करें कि हमेशा बहुत ज़्यादा ठंडा यख पानी ना पिएँ। ठंडा हो लेकिन बहुत ज़्यादा यख ठंडा ना हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडे पानी का फ़ायदे की बजाय हमेशा नुकसान ही होता है। और जैसे ही शदीद गर्मी ख़त्म हो जाए तो कोशिश करनी चाहिए कि पानी जो है वो नॉर्मल इस्तेमाल करें। सर्दियों के मौसम में पानी कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि अगर हम रूम टेम्परेचर पे भी पानी इस्तेमाल करते हैं तो वो भी काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो चुका होता है। तो कोशिश करें हमेशा उसको हल्का गर्म यानी गुनगुना करके इस्तेमाल करें। इससे क्या होगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी इस्तेमाल कर सकेंगे और गर्म पानी का इस्तेमाल वैसे भी सेहत के लिए नहायत मुफीद है। तो हम आज बात करेंगे कि पानी गर्म पीना ज़्यादा सेहत के लिए अच्छा है या ठंडा पीना ज़्यादा सेहत के लिए मुफीद है। कोशिश करें गर्मियाँ हों सर्दियाँ हों, आप नॉर्मल, अगर गर्मियाँ हैं तो नॉर्मल पानी इस्तेमाल करें और सर्दियों में या नॉर्मल मौसम में आप हमेशा हल्का warm water यानी हल्का गुनगुना पानी ही इस्तेमाल करें, क्योंकि हल्के गर्म पानी के इस्तेमाल से ना सिर्फ आपके वज़न को कम करने में मदद मिलेगी बल्कि इसके साथ साथ ये आपको बहुत सारी आपकी बीमारियों से आपको निजात दिलाएगा। बहुत ज़्यादा पानी के इस्तेमाल से आपकी बॉडी डिटॉक्स होती है, ये आपकी बॉडी को प्योरीफाई करता है। ज़्यादा से ज़्यादा पानी के इस्तेमाल से आपकी बॉडी के अंदर मौजूद जितना भी अनवांटेड मटेरियल होता है ये उसको फ्लश आउट करता है, बाहर निकालता है, रिमूव करता है। लेकिन अगर आप उसकी जगह नीम गर्म पानी यानी हल्का गर्म या गुनगुना पानी इस्तेमाल करेंगे तो उसके फ़ायदे और भी कई गुना बढ़ जाएंगे। लिहाजा हमेशा कोशिश करें कि सुबह उठकर अर्ली इन द मॉर्निंग निहार मुँह हमेशा एक गिलास नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें। निहार मुँह नीम गर्म पानी के इस्तेमाल से आपका मेटाबॉलिज्म बेहतर तरीके से काम करेगा, बल्कि इसके साथ साथ आपके लिए वेट लॉस में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा।
ज़्यादा से ज़्यादा गर्म पानी के इस्तेमाल से न सिर्फ हमारे बॉडी का हर हिस्सा, हर ऑर्गन बेहतर तरीके से काम करता है, बल्कि इसके साथ साथ हमारे जिस्म में जितने भी फासिद और जहरीले मादे हैं पेशाब के ज़रिए से बाहर निकल जाते हैं।
ज़्यादा से ज़्यादा हम पानी का इस्तेमाल करके ख़ुद को नब्बे परसेंट तक बीमारियों से महफूज रख सकते हैं। इसलिए कोशिश करें कि हमेशा अपने रोज़मर्रा रूटीन में पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें और अपने दिन की शुरुआत जो है वो नीम गर्म पानी यानी हल्के गुनगुने पानी से ही करें। और अगर विंटर है यानी सर्दियां हैं तो कोशिश करें कि सारा दिन ही आप नीम गर्म पानी इस्तेमाल करें। यकीन कीजिए इस ट्रिक को इस्तेमाल करते हुए आप हफ्ते में तीन से चार किलो वज़न अपना बासानी कम कर सकते हैं। एक ट्रिक तो ये है कि आप पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे और सेकंड ये कि आप हमेशा सुबह उठकर अर्ली इन द मॉर्निंग नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे। थर्ड एंड लास्ट और वो ये कि अगर मुमकिन हो तो आप सारा दिन ही नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें। अगर आप ये तीनों ट्रिक इस्तेमाल करते हैं तो यकीन करें आप वज़न में अपने वाज़ेह फ़र्क ख़ुद महसूस करेंगे। इन ट्रिक्स को इस्तेमाल करते हुए ना सिर्फ आप अपने वज़न में नुमाया कमी महसूस करेंगे बल्कि इसके साथ साथ आप ख़ुद को बहुत ज़्यादा एक्टिव महसूस करेंगे। अब हम बात करते हैं कि नीम गर्म पानी के इस्तेमाल से और ज़्यादा से ज़्यादा पानी के इस्तेमाल से हमारी बॉडी को क्या क्या हेल्थ बेनिफिट्स हासिल होते हैं। नीम गर्म पानी के इस्तेमाल से ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होती है। अगर हम पानी का इस्तेमाल कम करते हैं तो उससे हमारा खून की रवानी जो है वो मुतासिर होती है। ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल निज़ाम निज़ाम को बेहतर बनाता है, यानी हमारी खुराक को बेहतर तरीके से हज़म करने में मदद देता है। ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल आपकी स्किन को हेल्दी और यंग रखता है। स्किन बहुत ज़्यादा फ्रेश रहती है, स्किन पर झुर्रियाँ लेट आती हैं। यानी अगर आप पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं तो आप ज़्यादा लंबे अरसे तक जवान और ख़ूबसूरत नज़र आ सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा नीम गर्म पानी के इस्तेमाल से हमारे गुर्दे बेहतर तरीके से काम करते हैं और ज़्यादा पानी के इस्तेमाल से हमारा दिमाग जो है, हमारा जो ब्रेन है वो बेहतर तरीके से वर्क करता है। इसके साथ साथ इससे हमें अनगिनत फ़वाइद हासिल होते हैं जो कि गिनवाए नहीं जा सकते। तो जो लोग अपना वज़न कम करना चाहते हैं और ख़ुद को सेहतमंद देखना चाहते हैं, उनको जो तीन ट्रिक्स बताए गए हैं उनको चाहिए कि वो उसको फॉलो करें। उसके साथ साथ अगर मुमकिन हो तो वो फ़ास्ट फूड का इस्तेमाल कम से कम कर दें, घर का खाना खाएं, सिंपल खाना खाएं और रोज़ाना आधे घंटे का वर्कआउट लाजमी करें, वॉक करें, एक्सरसाइज करें, कुछ भी करें, लेकिन रोज़ाना आधे घंटे की वर्जिश को मामूल बना लें। इससे आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी, वज़न भी कम होगा, जवान और ख़ूबसूरत भी नज़र आएंगे। ब्रेकफास्ट को कभी भी स्किप मत करें। रात सात बजे के बाद कोई भी हैवी मील मत लें, यानी अपना डिनर या रात का खाना जो है वो आप रात सात बजे तक ख़त्म कर लें। रात को जल्दी सोएं, सुबह अर्ली उठें। सॉफ्ट ड्रिंक का इस्तेमाल कम से कम कर दें। अपने हर खाने का एक टाइम मुकर्रर करें, यानी सुबह नाश्ता, लंच और डिनर का एक मखसूस टाइम हो। इन तमाम tips & ट्रिक्स पर अमल करके आप ख़ुद को मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों से भी महफूज रख सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से अपना वज़न भी कम कर सकते हैं। इन तमाम टिप्स को फॉलो करें, अपना फीडबैक दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.